प्रेस करें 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 प्रेस तुमें वापस महीं जाना पड़ेगा प्रेस करें प्रेस करें प्रेस करें प्रेस करें कौन हो तुम? भीमफलासी महराज, इस नाम के भी एक बड़ी कहानी है तुमने आज हमारी चान बचाई है कहो क्या इनाम चाहते हो अपना खित्मतगार बना लीजिए महराज, और कुछ नहीं चाहता इसे अपने साथ महलों में ले चलो महराज, महलो तरबार में ऐसी बाते नहीं होना चाहिए जिसके खांदान का मालूम नहीं कि अच्छा है या बुरा ये पता नहीं कि कहा की रहने वाली है, माबाद कौन है जो एक नन्मी से बच्चे को मुहबबत की भीग देने से चिचक जाए दिवान जी, आप जा सकते हैं नाना, मैं हर रोस इसी वक्त यहां आकर आपके बुलावे की रहा देखूंगी में आप रहा देखाए इया बहुत पाके अजा है मैं नो आप आपके अजिए वराष यहां तो सत्का रमाड़ झाण काण क्रा यहां क्राइब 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 कौन क्राइब क्राइब हाँ हाँ अग्कोर इजी, आपकोर इसिग्ड़ुब आगे मेधाये, चेरी सागे, आगे जने चदर सागे हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु और अभी तो हमारी तुम्हारी जान पहचान भी नहीं हुई कौन है तुम, कौन हुए अंध्य हो, दिखाई नहीं देता आ, अब दिखाई दिया चान, आस्मान से उतर कर जैसे एक लड़की ये कंदों पे टिक गया और ये काली घटा है, जो चान की पेशानी चूम रही है अच्छा सुनो, अगर मैं ये कह दू कि तुम मुझे बहुत प्यारी लगी हो तो क्या काऊ भी जवाब में? मैं तुम जैसे से बात करना अपनी तोहीन समझते है दाकू कहीं कि तुम भी तो एक दाकू हो, हम पहाड़ी दाकू हो, तुम मैदानी दाकू हो, हम घोड़े चुराते हैं और खिन दिल चुराते हैं मेरा घोड़ा मुझे वापस कर दो मेरा दिल मुझे वापस कर दो मैं राजकुमारी हूँ राजकुमारी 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 जी इतनी खुबसूरत होकर भी तुम्हे जूट बोलना नहीं आया हम जानते हैं कि महराज की कोई आउलाद नहीं है मैं राजकुमारी हूँ जरूर जरूर आप राजकुमारी हैं इसलिए तो हम आपको दावत देते हैं और चाहते हैं कि आप हमारी महमान नावाजी कुभूल करें मगर हमें ये दावत कुभूल नहीं तुझ जाईए हमारे इलाके में जो भी आजा उसे हमारा हुपम मानना पड़ता आईए ऐढ़ा को बाद़ कर आईए बढ़ी बढ़ी जिलके शीष महल में आया इकमत वाला दोर हो जिलके शीष महल में आया इकमत वाला दोर जिलके शीष महल में आया इकमत वाला दोर हो खाली गया नहुस्त की पहली नजल गवाल ऐसे ही चलाएं तीर के दिल कल लिया शिकार मिले हैं दिल से दिल खाएं मिले हैं दिल से दिल मीने की सुरन हो तो ऐसी हो कोई जाने ना पैचाने महबद हो तो ऐसी हो कोई जाने ना पैचाने महबद हो तो ऐसी हो जंदा की नगदी से उड़ कर आयाने कुछ पोर हो मेन मिला कर देन सिकसने बांदली प्यार की दोर हो मिल से राएं तिल के जीं मिलं मेदी मिलाएं सिक का जिल में राएं समया कर देनि मांत लाखों में खुश नसीब वही है जहान में महमान बन के आए जो दिल के मकान में जले एक आग में दोनों जले एक आग में दोनों जो हालत हो तो ऐसी हो कोई जाने ना पैचाने मुहबत हो तो ऐसी हो कोई जाने ना पैचाने मुहबत हो तो ऐसी हो जम जम करती आए तुलन या अपन पिया के ओर हो नेन मिला कर नेन से जिसने बांदल प्यार के दोर हो तिल के शीच महल में आया एक मत वाला चोर हो क्या हमारी महमान आवाजी पसंदाई सेफ खाईए राजकुमारी साहरा यह जिस पेड के हैं उसे मैंने अपने खून से सीन चाहिए जी हम एक बात मेरी उंगली में चोट आगई थी और सुनिये उस सेफ के पेड के नीचे मैंने अपने व्लखन दोया थी तो यह तुम्हारी शरारत थी बगार इजारत के ठागने वाले को यहां गोली मारती जाती अज़िए अज़र मैं पस्तोल का मूना फेर देता जो तुम यहीं चंदी हो जाती देख लिए अपनी शरारत का नमूना अब मैं चलूंगी कैसे चलने की दरूरत ही चाहिए तुम्हें तुम्हें उठाने का बहाना चाहिए चलती क्यों कोई हलकी तो हो नहीं तो कहा किसने था उठाने को यह नो तुम्हें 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 प्यारी लगती ही हूँ मगर तुम्हारी हसी ने तो गजब ही ठादिया तुम्हें तुम्हें क miejए झाल पसका निल dólar यह जो कि अिलुट का लड़ा पारी कुछा। निलऑे चल नियुजवगा कि अ ciud., अ Après-ग है कि युछे म मनन फोड़ानी के दो नि데 किनिया कि कि अ रहार सक्छी का जल STEP का उड़ा है लिज़ लुटन जो जो पाम लुटने जो लिज़ लुटने लिज़ लुटने लिज़ में लिज़ यह हमारा इलाका है, हमारी उस्तुमर, यह खोड़ भी हमारे इशारों से चला करें मेरे पाउख घोड़े नहीं है, जब तुम्हारे इशारों पर चलेंगे चुरा कर दिल को यूँ आखें चुराना किसे सीखा है जरा सी बात पर ये रूट जाना किसे सीखा है चले जाना तुम दूर बड़े शौक से हुदू रहाए मेरा दिल मुझे वापत कर दो, मेरा दिल मुझे वापत कर दो उचले जाना तुम दूर बड़े शौक से हुदू रहाए मेरा दिल मुझे वापत कर दो, मेरा दिल मुझे वापत कर दो मेरा दिल को छुरा कर जाओंगे तो जा नहीं पाओंगे मेरे दिल को छुरा कर जाओंगे तो जा नहीं पाओंगे दिल दे के जुदाई मुझे नहीं मंजूर हाए मेरा दिल मुझे वापत कर दो चले जाना तुम धूर बड़े शोक से हुजूर हाए मेरा दिल मुझे वापत कर दो जरा कहें दो ये तिरची नजर से के हम को सदाए ना मैं हूँ कोई गएर तो ये छेड मुझे भाए ना मैंने फीक लगाई हुआ मुझे से पुसूर हाए मेरा दिल मुझे वापत कर दो मेरा दिल मुझे वापत कर दो चले जाना सुम धूर बड़े शोक से हुजूर हाए मेरा दिल मुझे वापत कर दो मेरा दिल मुझे वापत कर दो तो मेरा नाम भीम पलाशी है माराजी कि मुक्तिकि पालिश किया करता था अपने ये जादा पलडाई में जंगी फोह की मालिश किया करताता था इसलिए मेरा नÁम पुल पलाशी रखा गया है आप मुझे भीमु कहिए Whoa यह क्या करने आ रहा है राजकुमारी को वापस लेने आया राजकुमारी, कौन राजकुमारी है, यह राजकुमारी है, महराज की मोबोले बैटी है, यही, देखा, चल पिने, अच्छा, तो फिर महल में ही आना पड़ेगा दूसरी मुलाकात के लिए, महलों के दर्वादे चोरों पर नहीं खुला करते, कोई बात नहीं, हम कोई खिर् पर नहीं लेंगे, तो आपको बड़े सरकार याद फर्मा रहे हैं, आपने मिले बुलाया तो थे थे हाँ, कई बस तो ही बेटा, की रियासत खत्रे में पड़ लई, खौप था कि हुकूमत का तक्ता पलट जाएगा, और भागी महराज को कतल कर देगी, उस वक्त मैंने को रोका थी, उस लड़ाई में मेरा यहाँ, यह टांग और यहाँ जाया हो गई थी, लेकिन मैंने रियासत को बचा लिया, इसी कुर्बानी से खुश होकर महराज में मुझे यह जावी बीट, लेकिन पिताजी, आज क्या बात है, आप इतने परेशान के नदर आ रहे हैं, आज फिर हुकुमत और महराज की जिन्दगी खत्रे में है, पहाडी कबीलों ने किसी को रियासत में फेजा है, कि वो महराज को कस्द कर डाले, और मैं यह चाहता हूँ, कि आज जब कि मैं अफाज हूँ, महराज की इफादत कबीला तुम उठाओ, आपके हुक्म की तामिल करना मेरा फर्ज है, तो प्रतिक्या लोग, कि महराज की खातिर तुम्हे अपनी जान भी कुर्बान करनी पड़े, तो द्रेग ने करोगी, आपके जाबाजी और दिलावरी की कस्म खाकर कहता हूँ, कि जब तक मेरे दम में दम है, महराज परांच नामें बूए, शाबाज आपके इसी तलवार से, महराज पर वार करने वाले की गर्दम ठाच अलग कर दूँगा, तलवार एक डर्भोग का पहरा और एक बहादूर का आखरी सहरा है, इसे वही रख दो, बहादूर इसका सहरा उस वक्त लेता, जब हर कोशिश में नाकाम यापो, बहुत अच्छा पताजी, बगएर इजाज़स के भादने वाले को, यहां गोली मार दीए, याजा यहां, इसे जोब सर्थ आपू चमाता है, तु क्योखने सकते है, जोब सर्थ एक हमारा ये हमारी हुकुमत है, हमारे हुकुम के बगएर तुम क्ःड़ी ही नहीं रख सकती, तुम्ही गोल किर जाओ मुझे खुरी रगे चलगते हुए तुम किली खुद्सूरत लगती हुआ इसमें हमारा फून भरा हुआ मैं जाती हूँ मैं जाता हूँ चाहे करेंगे तस परस महलों में काथे मगर रहे वही जांगलू के जांगलू हम तो खेल रहे दिवान जी लिजाब भी तेखाई महलों में रहने का सलीका भी नहीं आए अब आपको शिकायत नहीं रहेगी दिवान जी अब आपको शिकायत नहीं जांगलू क्यों राजकुमारी को पढ़ाने लिखाने के लिए महराज ने हमें राजमहल बुलाया है ओ तो राजकुमारी को पढ़ाने के लिए आप राजमहल जा रहे हैं उस्ताज जी हमारे महमान है इनके जरा अच्छी तरह से खातर तवाज़ो करो आईए हो, हो... हो, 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 हो... तुच्छ. तुच्छ. ।ुच्च Meň तुच. है, क्या अजवत व्हामनते? मौसी थांगा, नर्गी थांगा! है? क्या भखवासे कु समझ मनी व्हाता? तुम्हारी खोपड़ी में दमाग हो तो तुम्हारी समझ में आए, मगर तुम्हारी खोपड़ी में तो गोबर भरा है, गोबर है हो, क्या कहा, गोबर? तमीज से बात करो, जानते नहीं, तुम इस वक्त राजकुमारी के सामने खड़े हो तमीज? राजकुमारी को तमीज सिखाने के लिए तो हमें बुलाया गया है, हम राजकुमारी के उस्ताद हैं ओ, तो आप हैं उस्ताद जी? जी हाँ और आपे वही राजकुमारी जो जंगली, चाहिल, कमार वगेरा वगेरा आँ और जिने अदब, तमीज, वगेरा वगेरा आँ तो कुछ हमें सिखाना है तो सिखाईए सीधी खरिड़ा हाथ नीचे पेरंदर दोस्ताज जी, आप ही राजकुमारी बन के दिखा दीजी रुमाद देखो उस्ताज जी, अगर आप और की कपड़े पहनने, तो सचमुछ औरत हो जाए इसमें क्या शक है, क्यों तांक पीजगे ना, तांसे जपीगोने तक गलत, खलत, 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 सुरो, हमें महराज का हुकम है, देखे उस्ताज जी, चाय आप इस लड़की को घूसा मारिये, चाटा मारिये, हंटर मारिये, कुछ भी मारिये, मगर इसे राच कुमारी बना की छ समगी, बहुत अच्छा अस्ताज जी, जैगो मुझे, उस्ताज जी, क्या कोई ऐसा तरीका नहीं, क्या आप दूर खड़े रहकर मुझे सिखाएं, तागा, तागा, हमारी उस्तादी में यही एक तरीका है, जिस किसी लड़की को राज के उटे सीधे तरीके सीखने हो, वो जो हमें उस्ताद माने, और सुने, उस्तादों के सामने सर जुका के बात करते हैं, जुकाएं, और निश्काताउं, इतना नहीं, इतना, यह क्या बत तमीजी है, महराज के हुकम से इन्हें तमीज सिखा रहा था, महराज की याड लेकर तुम बहुत बत लगाम हो रहे हो, आप ठीक करेंगे, हुकूमत यहां महराज की चलती है, महराज से तकपर ही बैठते हैं, और हुकूमत मेरी चलती है, भगल लो से, मेरा कोई आदमी रहे है, उस्ताद जी की खातिर तरवाजा में कोई कमी न रहे जिवान जी, ऐसी खातिर करूंगा की याद रखेगा, लेक करसे ख़ कि तके जी कि याद! राज कुमारी जी, आपके उस्ताज जी को उन्होंने रीच के पिंजे में डाल दिया है जी हाँ, वो खतरनाक रीच जो आज तक कई आदमें को मार चुका है हाँँएएएएए एचान पाजुष़備 राजार लाजएएएएएएएएएएएए ो डिल्ण लगार वोरा वार्याव दोराव तोराव प्रेटन न्हां पीडोरा करें आरूराद पीडोरा झालो अल्गारा याङ विल्टराव विल्टराव जोराए तंई ॉल्टरा प्रेश ग्रम कान सबता है प्यार की आग में जल जाने को आज कोई दिवा ना आया जब आप एक अपसाना आया, जब आप एक अपसाना आया शमागली ओ शमागली परवाना आया शमागली दुनिया में दो दिल वालों का मिल के बिछड़ना खेल नहीं है हाए, खेल नहीं है दुनिया में दो दिल वालों का मिल के बिछड़ना खेल नहीं है हाए, खेल नहीं है जीवन भर का संद है अपना चार दिनों का मिल नहीं है जीवन भर का संद है अपना चार दिनों का मेल नहीं जे ओ लाट कफिर मह दिल में तेरी देख तेरा मस्ताना आया देख तेरा मस्ताना आया शमाजली ओ शमाजली परवाना आया शमाजली मज़ गोड़ गान गेन तुनना फिर पूर फार चेन चुनना हम फिदले परवानो दोनी चाए हम को सिखा दो अपनी अदाए अंसे दुले बड़वानों बने कर हम को सिखा दू अपनी अदाए तुम क्या जानो आज पर आई वो न सकेंगी तुमसे बपाएं हमने दुखे का तनमन अपना जभी तुमें जल जाना आया जभी तुमें जल जाना आया शमाजली ओ शमाजली परवाना आया शमाजली ओ शमाजली परवाना आया शमाजली दिख्षी महराज, क्या अस्वादों के यही धंग होते हैं? ये तो बड़े नेक मालम होते हैं आओजी, ताओग ताओँ और पिजाजी शिखाते वक्त तो वह को सिखाते हैं कि बस मैं आपसे बयान नहीं करते है बयान करने के क्या जरूर है ये तो चहरे से जहार होता है कि बड़े जहीन और जोशार अभी है इस इज़त अवजाई का शूकरिया हमें शुभा होता है कि हमने पहले तुम्हें कहीं देखा है महराज मुझे भी शुभा होता है ये जरूर कोई दुश्मन जो भेश बदल कर महल में दाखिल हुआ है आपका ये शुभा यकीन अगलत है कौन राज ताउग जी महराज आदावर्जे दिवान जी राज तुम कब उस्ताज बन गए और जिने हमने बुलवा बेजा था वो क्या हुए वो उस्ताज जी ऐसा हुआ महराज कि वो उस्ताज जी हमारे इलाफे में आके बिमार पड़ गए और मुझसे कहने लगे कि अगर मैं वोफ पे महलो में ना पहुचा तो महराज मुझे पत्त्त करवा देंगे मुझे बिचारे की हलत पे रहम आ गया तो मैं भेज बदल कर महल में चला आया और राज कुमारी कुस चांची तांची तांची तो पारई शाबाज, नेक बाप के नेक बेटी को ऐसे ही नेक काम करनी चाहिए राज, तुम मेहलो में आही गए हो, तो आज से हमारे मेमान हो चलो दिवान जी, उस्ताजी को सबक सिखाने दो आज तो पिताजी ने मुझे याद फर्माया है हजार बार कहा कि मुझे पिताजी नहीं, दिवान जिकाँ करो लोगों को ये रिष्टा मालुँ हो गया, तो मेरी इसदखाद में मिल जाएगी लेकिन ये रिष्टा तो फिर भी नहीं बदलेगा खुमन का रिष्टा है ना पिताजी, दुनिया नहीं जानती तो क्या हुआ जोहर, तुम बड़े नालाएक हो बड़े तो आप हैं पिताजी, मैं था आपका बच्चा हूँ खेर, खिद्मत बताईए मैं जो कहने लगाँ उसे गोर से सुनना फरमाईए, मैं सर से बाह तक एक कान बना मैंने तुम्हारी खातिर राज के बाप ठाकुर को जो महराज के बहुत करीब आगया था एक जागिर दिलवा कर महल से दूर फिचवा दिया था ये मैं जानता हूँ पिताजी लेकिन अब अंबर की महबत का ढूंग रचाकर राज भी महराज के करीब आगया है और ये हम तोनों के लिए खासकर तुम्हारे लिए खतरनाख है मैंने उसे रीच से मरवाने की कोशिश की मगर वो वहां से भी बच गया मैं मामले की नजागत को भाब गया हूँ फरमाईए में ले क्या हुकन है अंबर और राज दोनों पर नज़र रखो कहीं ऐसा नहों कि वो महराज के इतना करीब आजाए कि फिर उनके और तक्त के दर्मियान कोई फास्ला न रह जाए आप बेफिकर रहा है पिता जी बुलावा आपका बुलावा आगया नाना मैं भी आती हूँ इस शोले के बुझने से पहले पहले आपके पहुच जाओंगी आप परचाना हमें जी हाँ कल तक तो आप हमारे उसाज देए मगर आज हम तुम्हारे महमाद हैं शाही महमाद और तुम्हे हमारे खाति दौज़ो करने चाहिए आप श्रीफ रखिए मैं आपकी खाति दौज़ो के इंथा हूँ जी नहीं उस महमान नावादी से तो अभी तक उस्ताज जी के हाथ मादी देने हैं अब तो आपके महमान हैं हम चाहते हैं कि आप हमारी खाटे ख़वादे करें, आप हम से कुछ करें, आप हम से कुछ सुनें मेरे दोस्त लो याना खाओ, इसका पीज अंदार से आया है ये देख खाओ सेफ, इसकी सुर्की मेरे से चख्टी वी गालों तक पहुचाती है तुन्में वह शेर सुना है क्या है वहां ललवा लाल, तिरे सेल जैसे गाल अमबर कहा है jin नाना बेटी जिस घड़ी का इंतजार मैं कई बरस से कर रहा था वह आ जा गई मैं भी तो दस बरस से इसी घड़ी इसी बुलावे के लिए तरस रही थी नाना तो बेटी अपने दिल को फॉलाद की तरह मजबूत बना लो और मेरे साथ आओ कई बरस हुए महाराज ने अपने बेटे को जो राजगती का वारिश था मरवा दिया महल इसी लिए कि उसने महलों से दूरागर एक पहाड़ी लड़की से शादी कर दी माराज को ये गवारा न था कि एक पहाड़ी लड़की और उसकी अउलाद शाहि इज़त की हगदार बने लेकिन उससे आज की बुलावे का क्या तालुक? यही कि वो पहाड़ी लड़की तुम्हारी मा थी जिस पर महल के दर्वाजे बंग कर दिये गए और फिर उसने ये खंजल अपने पेट में भोग लिया यहाँ खड़े होकर ठीक इसी जगह और फिर चीकती चिलाती नीचे उस खाई में जागे रही थी नाना अंबर आज भी उसकी चिता के फोल नहीं खाई में पड़े हैं और उस दिन चुने जाएंगे जब तुम उस पर तोड़े हुए सितम का बद्ना ले लोगी यही हम पहाड़ीों की रस्म है मैं इस रस्म को जरूरी भाऊंगी नाना मैं इस सर बुलंद पहाडों की कसम खाकी कहती है कि अपनी मां के दूद का हक जरूर एदा करूँगी शाबाश शाबाश बेटी मगर याद रखना इस सितम का जिन्नदार वही महराज है जो तुमें तस बरस से अपनी बेटी बना कर पाल रहा है कोई भी हो ना दुनिया की कोई चाहत मुझे इतनी प्यारी नहोगी जिस पर मैं अपना फर्स कुर्बान करतूं तो ये बात है तस बरस जब महलों में एक बेसहरा यतीम नहीं एक गातला पल रही थी प्राज कुर्बान प्राज कुर्बान प्राज कुर्बान हमारी खुशक्रिसमती है कि आम महलों में हो मुझे अभी अभी मालूब हुआ है कि आज रात महराज का कपल होने वाला है महराज का कपल जब तक मेरे दम में दम है मैं ऐसे कभी नहोने दूगा वफादा ठाकुर के बहादर बैटे से मुझे यही उम्मी थी आप जट न कीजिए अब से महल के कोली कोली मेरा साय मंड लाएगा सुनो आज रात को अंबर जोही महराज को पतल कर दे तुम फॉरण पहुंचकर उसे उठा ले जाना और राज जिसे आपने अभी बुलाया था वो महराज को पचानी के लिए वहाँ आएगा और मैं उस पर कतल का इल्जाम लगा कर उसे ग्रफतार कर लूँगा और मैं और अंबर तुम अंबर से शादी करके पक्त के हगदार बन जाओगे समझे कि आज रात तुम्हारा हर कदम न पतला होना चाहिए आप इतनान रखे पिताजी सब्सक्राओद। जबाद। यके शेर खुर्दम, यके खुर्दम आई, पारस में पार्ची, यके बंदी खाना, यके बादिशाही, अचबकार रीदम बादिशाही लाई, मतलब इसका मतलब नहीं सुनना है, मुझे नीदा रही आप जाएगे, नीदा रही, आप जाएगे, नीदा रही, नीदा रही, मे तरेखा के तेरे कुल खानदान पर आशिक मेरा कुल खानदान है प्यारे वाँ मुझे सोने भी दोगे लेकिन क्या खड़े खड़े दर्वाजे के पास सोईएगा मैं तो दर्वाजा बंक करने आई थी क्यों कोई खत्रा है आज हाँ जंगल का एक जानवर आगया है महल में अब जा मुझे सोने दो अब प्यात दिला माँ अब जाल बाल करेंग们 झाल कर शल में झार गुड़गी टूमाइज झार दो सियॐनल थाँ प्राइब दार सिन्वाइ़ लूख प्राइब बन्हाँ प्राइंपाटे आपांग। प्रुमा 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 दोर्दू जौर वारे नाँग्ट अर्षु अर्णरी उनुर्क मुर्णा आण सेथर सार्षू आए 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 NURS CRIME NURS CRIME NURS CRIME RAC, GEL BUAK! Uyum! Merhaba, on var RAC! Kışt! RAC! RAC! BHAGWANKA LAK LAK SHUKH HEY KY AAP SELAMAT MEN! KIYA GOO AATTA DIVAN GY? MAHARÁJ! MAHAL KI SAHARI BATTIYA AAK AAK PUNCH GAYI! AUR AAP KE KEMRES SE CHEEKHAY SUNAI DIN! TUM MEN SEPAHIYO KO LEEKER A GAYA! SEPAHIYO! MAHAL KA KONNA KONNA DEEKKER PATA LGAO! YEE KIS NALAYAK KY HARKAT HAY! C आप कर दो अलाओ कि दोका दोका खनी है अज़ से सब्सक्राइब यहां? जो प्रशम्रेब आरे? यह क्यों चाहिंदे सब्सक्राइब इसका निचए गारण mesmo? उपर का सार है लुए व्लुए झाच, जीए भुए. आरे जो ठम प्यूज तो पी हो भुए लुए! अपो हाँ, बिल्कुल अपो हाँ, बिल्कुल अपो हाँ, बिल्कुल अपो हाँ, बिल्कुल अपो हाँ जूते है नेन, गंके मारे देख रही हूँ दिन में सारे जुम्चकरे, अलरीयमा जुम्चकरे अलरीयमा जुम्चकरे जुम्चकरे दोते है नेना गम के मारे देख रही हूँ जिन में तारे जुम्च करे अलरिया मा जुम्च करे मगियन से पिंजरे में आई मैं पंची मजबूर पंची मजबूर बनियन से पिंजरे में आई मैं पंची मजबूर मन बालम के पास मेरा तन बालम से दूँ आजा तू आजा प्रीत्म प्यारे जोडने आके तूटे सहारे जुम्चकारे अलरियमा जुम्चकारे जुम्चकारे अलरियमा जुम्चकारे जुम्चकारे रोते है नैना गम के मारे देख रही हूं दिन में तारे चुम्चकारे, अलरिया माँ चुम्चकारे माज गोड़ गान गिन तुनना, फिर फूर फार चेन चुनना अलरिया माँ चुम्चकारे, माज गोड़ गान गिन तुनना, फिर फूर फार चेन चुनना रंग लाई है, बहार रंग लाई है, पिया को तंग लाई है फिर फ्टार चुम्चकारे कुं करने ब मेरा गूटारे मैं और हुटने सुप करने मेरे च dar तक वो दो युदा के नआ जो जम लुद कि दैनने ais तो लुद में खोपड़ी के परकां सरन घुंचे कर ओ तु और फिया को संग लाई है !! चली आज वह पूल दिल में जो आग बने, आज बोही पूल घड़ घड़ धावित ना को बेढ़ लिho है अलबिया मांचुं चकरे अलबिया मांचुं चकरे है को कि योदे हैं तर दो just today लोग्स recommend Wasp लोग्सएक खच्छो तू अमबर कहा है? अमबर? अमबर कहा है? अमबर यहां नहीं है तू यहां कैसे आया? मैं? चलके वो दिवाजी के साथ थी क्या हुआ? अमबर कहीं चली गई है आज अमबर चली गई तो एक दिन तेरे हाथ से रात कत्य भी चली जाएगी कैसे चली जाएगी? हज़ा अमबर के जाएगी रोको रोको कितना खुबसूरत फूल कहा? वो अगर फूल में खिलाज़ तो फूल क्या? जाएगी आएगी नहाँ जाएगी अमबर रपका रपका अमबर आएगी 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 प्रुबस्प्र आएगी आएगी तो आएगी अमबर अमबर वागी रोका वागी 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 प्रॉख्याब और रहा हुए। भॉटूगोची प्सपीलगा के चाहिए। भॉटूगोची ग्रॉटूगोच्टूगोच्छ। भॉटूगोची तु हुटूगोची आपकाढ़ूची आपके है। चुछ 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 वीवान जी जाहर को किसी नकीस तरह खत्म करना चाहिए इसके लिए और फोज बनाने की जरूवत है मारा करचांची क्या हुआ लगके ने पहली लगकी के हाद से खंजर ले लिया अब दूसरे लेटे को मां डाला ला करना माह्ज गोड़ा गाना गें तो फिर तूरफा शिक चिपना माज गोड़ाका चिपना माल जी, हमान जी ह nue आखाथ के अड़के तक मा तकाजह हैully दीवान जी अगर हम बच्चे होते तो भी यही करते पहरी है दिवान जी, जोहर के बारे में और कुछ कहना है जाती हो अगर माहराज से कह देता है वो तुमें फाजी पर चाहा देते हैं इतना ही नहीं, अगर तुम चाहा तुम मुझे मौत के घाई दिन उतार सकते मगर तुम ऐसा कभी नहीं करोगे च्यों? इसलिए कि मैं तुम हारी हूँ, मेरा मरना जोना तुम हारे साथ है मगर इसका ये मतलब नहीं कि तुम महराज का खूम करना चाहो और मैं देखतार हूँ सुनो अंबर, मैं इसलिए यहां भेजा गया हूँ कि महराज की खिपाज़त कर दूए और जरूरत पड़े तुम गातल को मौत के खाट उतार तुम भी सुनो राज मैं भी यहां इसलिए भेजी गई कि महराज एक जालम आदमी है उसके जुम का खात्मा करना मेरा फर्ज है महराज और जालम? ये गलत है, जूटी तौमत है सुबूत चाहते हैं, तो आव मेरे साथ इससे पहले की कुछ बताओ, मेरे एक सवाल का जवाब देना है करो अगर तुम ही ये बताया जाए कि तुम्हारी मापर किसी ने इतने जुम किये कि उत्तना आकर इस तीले पर आवे और यही खंजर अपने पेख में भोग कर चीज़ती चिलाती इनके खाई में जागिवी एल्या रगड रगड के मरने के लिए तो तुम क्या करते जरा इस खंजर की तरफ देख कर जवाब दो मैं इस खंजर से उस जालम का सीने चाक करते था फिर मुझे रोपने की कोशिश न करो मुझे अपना फर्ज अधा करने तो मगर अमबर माहराज यहечение माहराज के दिव्यमेदार यह तो तुम्हरा शख बे बन्यात है बे-बन्यात मेरी मा की शादी इसी माहराज के लड़के से हूई थी एक पहाडन की शादी राज कुमार के साथ ये बात महराज को गवारा न थी इसलिए उन्होंने अपने बेटे कुमार बादाना फिर उसके बाद महलों के दर्वाजे मेरी माँ पर हमेशा के लिए बंद कर लिए आखिर यही खंजर एक बदनसीब बेवा का सहरा बन गया उनके फूल आज तक वहीं खाई में पड़े और उस दिन तक नहीं चुने जाएंगे जब तक उन पर तोड़े हुए सितम का बदला में ले लिया जाए यही हमारी पहाडी रस्म तुम्हें मेरी कहानी सुनकर दुख हुआ ना हाँ अमबर इतना दुख कि बताना चाहूं तो बताने सकूं मैं जानती हुराज तुम्हारे दिल की एक धड़कर जी सकते है तो फिर मेरी एक बात माद लो हो सकता है कि गातल कुछ दूसरा आत्मी हो अमबर, महराज ऐसे आत्मी नहीं मुम्किन किसी ने तुम्हें गलत कहती हूँ मेरे नाना कभी गलत बात नहीं कहते राज इंसान गलत भी हो सकता है अमबर मैं तुम्हारे नाना से मिलूगा राज, महीराज तुम उनसे न मिलो, अगर उन्ही ये मालम हो गया कि तुम महराज की तरफदार हूँ, तो तुम्हे माल डालेंगे, अगर तुम्ही कुछ होगे, तुम्हे एक जिन्दा लाश बन जाओ, मैं तुम्हारे बगार एक पर भी जिन्दा नहीं रहे सकते। फिर बादा करो, जब तक में सारी असलियत ना करने, तुम महलों में नहीं जाओगे, बादा, तुम हो उन्पर, तुम्हारे एक इशारे पर मेरे गर्दन चूप जाएगे, क्यों, क्या हुआ, ये पहाड़ है, और हम पहाड़ी इस तरह नहीं मिला करते। फिर किस तरह मिला करते हैं? इत्तफाक से. इत्तफाक से? हाँ, तुम इत्तफाक से यहां घूम रहे थे, और मैं इत्तफाक से आ गए. इतने में कोई आ गया, और मैं इत्तफाक से चल दे. भीमू, इत्तफाक से राज हमारे महमान है. तुम यहां का इसे तफाक से अब जब तुम इस पहाड़ों पर बहुत सी बाते अतफाक से होती है,ब जब तुम इस पहाड़ पर आ गय हो, तो इतफाक से हम पहाड़ीयों की महमानवाजी का मज़ा भी चक लो प्रौक कर दो तूटे गीना फ्यार की दोर दुनिया चाहे लगा ले जोर दिल की बात बताओं पालम दिल की बात बताओं मैं दिल की बात बताओं तूटे गीना फ्यार की दोर दुनिया चाहे लगा ले जोर दिल की बात बताओं पालम दिल की बात बताओं मैं दिल की बात बताओं तेरी महबत मेरी जवानी मिल मिल के खलकाए मसी हो जगमग है धरती का चल हो जगमग है धरती का चल जिल में है आकाशिक बसी हो आकाशिक बसी तु है कंदा मैं हूँ चकोर मंजिल अपनी दगन की ओर तेरे पास मैं आओं वालम दिल की बात बताओं आओं मैं दिल की बात बताओं जूम रही है मस्त उमंगी जूम रही है मस्त उमंगी दिल को मिला है दिल का सहारा हो तु दिवाना मैं हो दिवानी कोई न जाने भेज हमारा हो भेज हमारा तु है मेरे मन का मोर सुन ले मेरे दिल के चोर जीवन तुझ पिलताओं वालम दिन की बात बताओं मैं दिन की बात बताओं तेगी ना प्यार की डोर दुनिया चाहे लगा ले जोर दिन की बात बताओं वालम दिन की बात बताओं मैं दिन की बात बताओं वाजरूज़ पिर्टु पो हाहा पी दोह याख याख why like इंदोच तुम आजा है, इन्दुम लीद बिलीदे़क ऐसंति की दोच पॉआ जाता से व्यीये दॉदाdamn वहाख उतिवाख से चीइल याख, इन्दॉद uses जूट बोला था और तुमस्साच्मोश कूद पड़ी इतिफाकसे तुम्हार इस इतिफाक न मेरे सारे कपड़े किर दिये मगर तुम यह आए क्यों? इतिफाकसे मैं यहा चाल रहा थी मुझे ब्यास लगी और इतिफाकसे मैं यह परणी के ने चलाया तुलो पियो, इत्टफाक के इस इत्टफाक के चक्कर से मैं तंग आ गया हूँ कोई ऐसा तरीका पताओ अमबर जो इस इत्टफाक बाजी से मैं बच जाओं इसका तो एक ही तरीका है, वो क्या? शादी कर लो मुस, शादी? को तयार, तुम्हें एक बार हाँ तो करो, हाँ तो मैंने कहिए और तुम्हारे वो नाना? वो भी मान जाएंगे मान जाएंगे? तो फिर तेर किस बाग की? नाहने दोने के लिए सारी उमर पढ़ लिए, जल्दी से अपनी नाना से पूछा भाई क्या इत्थाक है इत्थाक से शादी का इख्रार भी हो गया इत्थाक से जी हाँ, इत्थाक से अब बाहर आना जाते हैं अड़े इत्थाक है आई ए ष अबु मैं! ए लोप खो हुआ scared अमार अमार अमार। झाल झाल हुआ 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 कर दो कर दोड़ जाना है यार तुम भोपू के भोपू ही रहे, इस छुने का मतलब नहीं समझे, क्या मतलब? मतलब यह है कि अमबर ने भरी बरादरे में तुम्हे अपना वर्चुन लिया है, हाँ, वर्चुन लिया हाँ तो मुझे क्या करना चाहिए? हम पहाड़ियों के रस्न के मताबित तुम्हें अपनी मंगेतर के साथ नाचना चाहिए नाना, वर्च पसंद आया? मेरी अमबर की पसंदी, मेरी पसंदी हाँ शीमू, इस नाजवत बदन तुम्हे अपना वर्च चुन लिया अब तुम उठो और नाचो इसके साथ हाँ, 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 हाँ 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 हुआ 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 है हम तुम ये बहार देखो रंग लाया प्यार बरसाथ के महीने में रिम चिम ये फुआर दिल गायर मलहार एक लाग ये सीने में हम तुम ये बहार देखो रंग लाया प्यार बरसाथ के महीने में रिम चिम ये फुआर दिल गायर मलहार एक लाग ये सीने में तेरी जुलकों की ये रंगत है जो बादल बनके छाई है तेरी जुलकों की ये रंगत है जो बादल बनके छाई है तेरी आखों की मस्ती है जो सावन बनके आई है मेरा दम जब तक रहे प्यार की चमक मेरे दिल के नगीने में हम तुम ये बाहार देखो रंग लाया प्यार बर साथ महीने में रिमज में एक वार दिल दाएर मलहर एक वाव ये सीने में दुनिया का हमारी हान्य खदए आखों में इशारे हो जाएं दुनिया का हमारी हान खदए आखों में इशारे हो जाएं उल्फत का चले ऐसा जा दो दुश्मन की हमारे हो जाएं हम दिल से वदूर नहों कोई मजबूर खिर आए मजा जीने में रिम जिम एक वार दिल गाएर महर एक वाव ये सीने में हम तुम ये बहार देखों रंग लाया प्यार बर साथ महीने में रिम जिम एक वार दिल गाएर महर एक वाव ये सीने में वो, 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 वी, बीमु, यह खघरा पर्टन यहां क्या करने आईए? तुम्हें गरिफतार करें, मुझे गरिफतार करें? चक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक राज को अपना जीवन साथ ही चुनकर तुमने इन पहाड़ों और यहां के रस्म और रिवाज से घबदारी की है इसका ख्याल है तुमें ना आज मैंने जो कुछ किया सोच समझ के किया और शायद यह भूल कर कि तुम्हारी मा के फूल अभी तक उस खाई में जियूंके तूँ पड़े हैं और उधर तुम्हारे बाप का कातिल अभी तक जिन्दा है मैं भूली ना यह भूल जाती तो राज को अपना जीवन साथ ही न चुनती आप समझते क्यों ना जब तक राज महलो में है मैं अपनी मापर तोड़े हुए से तब का बदला नहीं ले सकती और ना आपको अपना दिया हुआ बचन पूरा तर सकती यही सोच कर मैं उसे यहां लाई है मैं समझा नहीं तुम्हारा मतलब तो फिर एक बात हमेशा के लिए समझ जाईए अंबर दुनिया जहान को भुला देगी लेकिन आपको अपनी माँ को इन पहाड़ों को और इन बादियों को कभी नहीं भुलाएगी इसके अलावा देखने वाली आँखों के सामने जो कुछ होता है उसे एक खिलवार समझ के देखते तुझा ले ये खिलवार कहीं हकीकत तो नहीं बन जाएगा मुझ पर भरोसा रखी ना न मैं मानती कि राज से शादी करना एक इंतिहा हो लेकिन अगर मैं उस इंतिहा तक पहुचने लगू तो मुझे रोकियेगा मत शायद उसमें भी कोई मतलब हो मेरे दोर तुम तो बिलकुल पहाड़ी दुला दिखाए देते हो पर तुलन कहा है मेरे भाई दुलन बड़े पेश अबरे हो यार दुलन नहीं हुए भूत का पटोरा हुआ कि चूले से उतार दे ही सामने रखतो मेरे यार हम पाड़ियों का विवाज है कि तुला दुलन एक दुलन को साथ दिन तक नहीं देखते हैं अभी तब पहला ही दिन है और वे है साथ मिनिट पहला दिन साथ दिन मैं समझ गया अंबर का गई गी खवाँ, खवाँ, निस आने अचूँ मिन पहला ही देखते हैं तुला कि उरखते हैं कर दो जदे दूश कर दो, जुझ कर दो जब दो. अमबर जी कहां चली गएती पेटी मैं राज के साथ उसके जागीर देखने चली गएती पिता जी राज कहा है वो उसके पिता ने दो चार दिन के लिए उसे रोख लिया देखे ने कितनी अच्छी तश्वीर है किसकी है मेरे बेटे की जी ये आज जिन्दा होता तो मेरे भुड़ाबे का सहरा होता इसके कातिल मुझे मिल जाए तो मैं उनकी खाले उदरवा दो कातिल कातिल काउने वो जालिम लोग जिनकी नजरों में एक महल और एक जोपे की महबत गुना है उन्होंने मेरे बेटे को सिर्फ इसलिए कतल कर दिया कि बेचारे ने एक पहड़ी लड़की से शादी की थी उन्हें क्या हक था दो महबत करने वालों को जुदा कर डाले का उसने क्या बुरा किया था पहड़ी लोग भी तो इजददार इंसान है क्या सच मुच आप यही सोचते हैं तुम्हें यकीन नहीं आता बेटी किसी को भी यकीन नहीं आता लोग यही समझते हैं कि वो कतल मेरे इशारे से हुआ अब तो खोन के घूंट पेना रह गया है बेटा भरे जवानी में चल बसा बहु और एक नननी बच्ची थी वही महलों में पहुंच जा दी लेकिन तक ते कुई यह भी मनजूर न था बहु बेचारी ने कहीं से कूद कर अपनी चान दे दी और वो नननी बच्ची ना जाने कहा और किस हाल में है अगर मुझे मिल जाए तो मैं उसे सेने से लगा लूँ पिता जी मैं ही हो लड़की आपकी बोटी अमी मेरी बच्ची मेरी बच्ची तुमने ये किस गलती की सजा दी कि दस बरस तक इस राज को चपाए रखा सजा नहीं महाराय, साज़श आपको कतल करने की साज़श यही इस लड़की का मन्शा था और इसलिए महलो में दस बरस रही मैं खूँ जानता हूँ इन पहाड़ी लोगों को आपके खून के प्यासे ही यह देखिये खंजरो इसका मतलब यह है दीवान जी के हमारी तरफ से पहाड़ी लोगों पर इतने जुम हो चुके हैं के आज हमारी ही पोती हमारा खून करने पर मजबूर हो गई हाँ पता जी इस हकूमत में वाकई पहाड़ीयों पर बड़े जुम किये हैं वो मेरी मा की मौत को अभी तक नहीं भूल सके और मेरे नाना को भी यही यकीन है कि आप ही ने अपने बेटे को करल करवाया था हमें यह सुनकर बड़ा सद्मा हुआ बेटी तुम आज ही नाना के पास जाओ और उनसे कहो कि उनका यह यकीन बेबुन्याद है उनसे यह भी कह दो कि हम अपना तक्तो ताज अपना सब कुछ अपनी पोती के हवाले करके खुद तीरती आत्रा को जाने के लिए तयार है कहना यह महल आपका गर है इसके दर्वाजे किसी पहाड़ी पर बन नहीं जाओ बेटी जल जाओ सपाहियो तिवान जी मुझे माफ कर दर्वाज़ आईए एक बाजी शतरंच की हो जाए अंबर तुम महलों की उंची दिवारों और भारी भर कम दर्वाजों की खैदी बन गई हो जिस मकसद के लिए मैंने तस साल तक तुम्हारी जुदाई का सद्मा परदास किया वही मकसद आज तुम्हारे आसों के साथ गुल मिलकर बह रहा है मुझे माफ कर दर्वाज़ मेरे हाथ काब दे हाथ इसलिए काब गए कि तुम महलों में जाकर इन पहाडों को भूल गई अपने खूल को भूल गई अपना फर्द भूल गई नहीं ठी नाना महराज बहुत ही आच्छे वो तो यह चाहते है कि सारा राजपार्ट मेरे हवाले करके तीरत जात्रा को चले जाए यह चाम क्या हम पहाड़ें पर दोडे जुम की माफी चाहने या और जलुम करने की अजहर कि ताकत नजने नहीं नाना, वो कहते हैं पहाड़ी हमारे सम्धी हैं, उनके लिए महलों की दर्वाजे हमेशा खुले हैं और खुले रहेंगे, यकीन नहों तो मेरे साथ चल के देख लीजे लड़की, मेरी लाश ही महलों में जाएगी, या अगर मुझे जाना ही पड़ा, तो उस दिन जाऊँगा, जिस दिन मुझे ये यकीन होगा, कि महल के अंदर मेरा पहला कदम राजा की लाश शे टकराएगा अईसा ना कहिए नाना, महराज ने आपको सच्छी दिल से बलाया है क्या सितन जरीफी है, जिस दगाबाद में मा का हग दबाने के लिए अपने बेटे को ही खतल करवा दिया, बेटी उसी खातिल की तरह तारी कर रही है कोई बाप अपने बेटे को कतल नहीं करवा सकता, ये महद आपकी गलत तैमी है खामुश नकी, अगर तेरा खुल सफेद हो गया है तो इसका मतलब ये नहीं कि हम पहाड़ी लोंगों की खैर अपने भी दम तोड़ दिया है अब ये हमारे बादों में अतनी ताकत जरूर है कि जालिम को अपने कदमों में जुका कर उसके हर जुलम का हिसाम मां सके नाना महराज, पहाड़ी लोगों को जो आपने दोस्ती का पेगाम भेजा था, उसके जवाब में उन्होंने ये लाशें भेजी है ये लाशें गवाँ है इस बात की ती कि वो हमारे दुश्मन और खून खराबे से बाद नहीं आएंगे दीवान जी, वो उस वक तक बाद कैसे आ सकते हैं जब तक वो गलत फैमिया दूर नहो जाए जो उनके और हमारे दर्मियान पैदा हो चुकी है ये गलत फैमी नहीं महराज, दुश्मनी है गलत फैमी, सरासर गलत फैमी जो बढ़ते बढ़ते दुश्मनी की हद तक पहुँच गई है आप आज ही उनकी इलाके में जाकर नाना को बड़ी इज़त के साथ यहां ले आएए हम खुद एक संदी के हैसियत से उनसे बात करेंगे लेकिन महराज आप दिवान जी, हुक्म की तामील हो हुक्म की खालव। मैं महराज का पैगाम लेकर आया हूँ, कि आपने जिस कातला को आस्रा दिया है, मैं उसे ग्रफ़तार करके महलों में ले जाओं। और अगर मैं उसे तुमारे हवाले करने से इंकार कर दूँ तो, तो महराज के खुक्ष के मताबिक मुझे लश्कर का सहारा लेना पड़ेगा। लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा नाना, अपने राजा का हुपम डाल दोगे। हाँ, इसलिए नहीं कि मैं आपसे डरता हूँ, बलकि इसलिए कि मैं आपकी दिलेरी और सच्चाई का गदरदान हूँ। मैं जानता हूँ कि महराज की तरफ से आप लोग पर बहुत से जल्म हो चुके हैं। और अब भी, कोई ऐसा दिन नहीं जाता। जब कि महलों में आप लोग उता करने की साजिसे न होती हूँ। तो क्या ये ही खबर देने के लिए यहां आए हो ? सिर्फ खबर देने के लिए ही नहीं ना, बलकि आपकी तरफ अपनी दोस्ती का हाथ बखने आया हूँ। मैं ये कहने आया हूँ कि आईए आप और मैं मिलकर इस जालिम महराज का तखता ही पलट दे मैं आपको महराज की गद्धी पर बैठा हुआ देखना चाहता हूँ ना आईए नहीं ये गद्धार और नमखराम से हाथ मिलाना हम अपनी बेजदती समझते हैं हमें न गद्धी चाहिए न ताज हम अपना हक मांगते हैं हमें अपना हक मिल जाए इसके बाद हमारा और महराज का कोई जगड़ा नहीं आप जितने बहादुर और दिलेर उससे कहीं बढ़कर सादा दिल भी है ना ना वो आदमी जिसने आपकी बेटी शाही हद चीनने के लिए अपने ही बेटे को ठाकुर नामी लुटेरे से मरवा दिया और अब अंबर को मरवाने के लिए उसी ठाकुर के बेटे राज को मुकरर कर दिया है क्या कहा, अंबर को मरवाने के लिए राज को मुकर्रन किया है आज तो मरो भई, आई, आई, राज, साध दिन पुरे हो गया आई दुलन्या चुम चुम करती, आई, दुलन्या चुम चुम करती, आई, चुपी मुझा हसो, हसने क्यों नहीं, आज तुमाही पते क्या पूरी हो गई ना राज, राज मैं बेगुना हूँ बेगुना? किसी की मुहबत का गला खोलती, किसी दोश को साध दिन कायद में रखो फिर को कर के मैं बेगुना राज, राज मेरी हालत पर रह्म करो, मैं तुम्हे सची दिल से प्यार करती हूँ इन आखों में प्यार जरूर छलगता, मगर तिल में चाल बाजी और मकारी का जहर भरा हुआ है यकीन कर लो राज, मैं तुम्हे चाहती हूँ, तुम ही से प्यार करती हूँ यकीन करें, फिर से धोका खाने के लिए, अब तुमें इस किस्से को खत्म करके ही दोगेंगा राज, राज मैं तुमसे क्यार करती छूती, मकार हम प्यार तुम्ही से करते हैं हम प्यार तुम्ही से करते हैं नादान बलं तुम क्या जानों तुम डूठ गये, दिल तूठ गया पाया है जो हम, तुम क्या जानों हम प्यार तुम्ही से करते हैं जब हम को बनाया था अपना क्यों हाल न दिन का जान सके एक पूल चुना, एक पूल चुना और फैक दिया, खुश्बू भी नहीं पहचान सके ठुकरा दिया मेरी उल्पत को अपना इसी तम तुम क्या जानों हम प्यार तुम्ही से करते हैं मित जाए मुहबत की दुनिया ये बात कोई आसान नहीं अर्मान भरा, अर्मान भरा ये दिल मेरा नाजुक है मगर नादान नहीं तुम फेर लो हमसे लाक नजर बदलेंगे न हम तुम क्या जानों हम प्यार तुम्ही से करते हैं नादान पलम तुम क्या जानों हम प्यार तुम्ही से करते हैं मुझे मालूम था कि एक ना एक दिन तुम इसी तरह ठुकराई जाओगी जिसके प्यार से खेरा जाए उसे ठुकरा देने का हक भी मिल जाता है इतना ही नहीं ये हक भी मिल जाता है कि वो प्यार के धोके में रखकर कौई ओचा या कमीना वार करने की तांक में रहे अपने मतलब के लिए महबत का दिखावा करके मुझे बयाकूफ बनाने की कोशिश की मैं इस समझता था कि पहारी सचे इजददार और अपनी बात के धनी होते मेरे यांखे खुल गए आप लोग धोके बाद निकले धोके बाद तुम और तुम्हारा खामबाद जबान सवालिये नाना शराफत का दामन अपने हाथ से नजाने दीजिए शराफत? तुमने और तुम्हारे बापने लोगों को कतल करकर के जागीरे लेने का जो सिर्सिला शुरू कर रखता है क्या वो शराफत है? आपकी बुज़गी और उम्र का लहाज मुझे रोक रहा है नाना वरना अपने खानदान की शराफत का यकीन दिलाने के लिए आपकी जबान तराश लेता हर जूटा सच कहने वाली जबान को काट देना चाहता है यह आप क्या कह रहे है नाना? यह कह रहा हूं ना समझ लड़की कि सच अभी जिन्दा है यह तुम्हे प्यार नहीं करता बलके ठोके में रखकर दुन्या और जहां की नजरे बचा कर तुम्हे मौत के खाट उतारना चाहता है यह जूट है नहीं बावरी यह सच है यह उस कातिल का लड़का है जिसने एक जागेर के खातिर तुम्हारे बाप को कतल कर दिया था और आज तुम्हे भी उसी तरह मौत के खाट उतारने के लिए यह आया है ताके तुम तक तो ताज की हगदाद न बन सको ये जूट है नाना तो क्या ये भी जूट है कि तुम्हारे बाप ने तुम्हे हुकम दिया था कि जाओ महलों में जाकर साय की तरह अंबर का पीछा करो मेरे पिता जी ने ये कहकर भेजा था कि उससे पहले कोई महाराज की जिम्दगी से खेल जाए तुम उसकी करदन मार देना अब यकीन आया अंबर मुझरिम खुद मान रहा है कि वो क्यों तुमारे रास्ते में आया था क्यों तुम से महबत की थी महद इसलिए कि किसी ना किसी तरीके से तुम्हे मार डाले दुनिया को तुम्हारी मौत की हवा तक न लगे और फिर महराज इसे एक और जागीर दे दे नहीं नाना अगर ऐसा होता तो आपकी अमबर आज जिन्दा ना होती अगर ये एक इशारा कर देता तुम्हे सूली पर लटक जाती है कहदो राजी कहदो कि ये सब जूट है तुम्हारे पिताजी ने मेरे बाप का खून नहीं किया कहदो राज अगर इसमें थावित हो जाए कि मेरे पिताजी वाकी मुझरिम मैं आपसे वादा करता हूँ कि अपने हाथों बांग कर उने आपके सब्लों में देखा भाग निकलने की राथ होब निकाली मगर अब तुम्हे हियां से जिन्दा जाने ही कौन देगा इनी पहाड़ों में तुम्हारी लाश पर गिद्मड लाएंगे यार तुम्हें अंदा बना सकता है मुझे नहीं बगर लो इस कभी ने को बगर लो ये इलाखा भी कितना अजीज पहाड़ है कि इतने उंचे के आस्मान के सितारों से आखे मिलाती और इनी पहाड़ों में रहने वाले इन्सान इतने गिरे हुए के महमान बनाकर महमान नावाजी नेजे और फालों से करते हैं जूता इर्दाम लगाकर इतना मौका तो दिया होता कि अपनी सफाई तुम्हारे सामने पेश कर सकता नाना मैं इन पहाड़ों की बेटी हुए लेकर इस वक मैं भी वही सोचूँगी जो राज सोच रहा है एक आदमी तड़प रहा है कि उसे सफाई का मौका दिया जाए लेकिन इसे मौका नहीं दिया जाता ये ना इन साफिस इन पहाड़ों के मासे पकलं कर्टीका लगा देगी अच्छा जाओ राज मगर याद रखो गर वापस नहीं आए इस पूरे सीने में अब भी एक ऐसा शोला लपक रहा है जहां भी जाओगे तुम्हें जलाकर राख कर देगा अब ये कभी वापस नहीं आएगा अंबर मेरा दिल गवाही दे रहा है राज जरूर आएगा रहाया नाना को? नहीं महराज मैंने नाना की लाफ मिन्नतें की कि वो महल में आकर आपसे मिले लेकिन उन्होंने साफ इंकार कर दिया और बोले कि मैं उस वक तक नहीं जाओगा जब तक कि महराज का तहरीरी पैगाम मुझे नहीं मिलें तो फिर तहरीरी पैगाम भीज दो मैंने काज़दा तयार कर लिये सिर्फात के तस्तकत की जरूवत लाइए तो मैं बड़ी खुशी से तस्तकत कर देता हूँ तीवान जी इसका मतलब इस शाही फर्मान के मताबिक जिस पर कि आपने अभी दस्तकत कर दिये हैं आप हगूमत की तमाम जिम्मेदारी मेरे हवाले करके खुद तीर त्याक्तरा हो जा रहे हैं तीवान जी कानून के आड़ लेकर आप हमें देर तक जंजीरों में जकड़ना सकेंगे वो हाकिमों का हाकिम आपकी इस दगाबाजिया और नमखरामे को कभी माफ न करेगा ले जो एक काटा तो निकल गया दूसरा जहरीला काटा अभी बाकी है क्या ये सच है पिता जी क्या आपने अपनी सारी जिंदगी में इस से बहते कुछ नहीं चाहा कि तक तो ताज के वारिस मरते रहें आप खामोश क्यों है क्या ये सच है कि मेरे बारे में आपका सबसे बड़ा सपना यही था कि जिस तरह आपने अंबर के बाप को मारा उसी तरह मैं अंबर को कतल कर दू बोलिये, कहिए कि ये जूट है कहिए कि ये जूट है ताकि दुनिया ये न कहे कि बेटे ने बेगुना बाप को गिरफतार कर लिया इसलिए कि मैं वादा करके आया हूँ कि अगर आप वाग कही गातिल हैं तो मैं आपको गिर्फतार करके नाना के सामने ले जाऊं। बोलिये पिता जी, सुनते हैं, मैं वादा करके आया हूँ, मैं वादा करके आया हूँ, बोलिये पिता जी। कि उखके आया हूँ, मैं वादा, बोलिये थ। क्योंते सीच्पी चलिये जी जी, सौने । कर लोल मैं वादा कर दो कर दोंते हूशिए नीह का मैं, भफकी पिता जी lotus grades आर एमुश्त तो झाल झाल कर दए्व्या घरह दए्टारा इटार से अ कि अ अ अ, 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 जए टूगारा है अ, जए जए, कि अ, आगारा है। हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है ले जाओर से उक्याप खाने में डाल दो देखा जोहर हमारी तरकी में कैसी काम्याब हो रही है अच्छा तो अब सुनो बहुत अच्छा पेदा जी दिवान जी नाना आखिर वही हुआ न जिससे में डरता था आपने मुझे इस काबिल ही न रहने दिया कि में महराज को मुझ दिखा सकता एक तरफ तुमें महराज के सामने आपकी तारीकों के पुल बांद रहा था और इधर आपकी तरफ से एक ऐसा कदम उठ गया जिसने मुझे शर्मिंदा कर दिया आपका मतलब जी मतलब ये कि आपके आदमी शाही घोड़े चुरा लाएं जोट गलत सरासद जोट नाना हाथ कंगन को आर्सी क्या दो कदम बाहर आजाएगे तुमें आपको साही घोड़ो के तापों के निशान के खादू मैं नहीं मामता ये दोखा है अगर सुबूत इतना नज्दीख है तो चल के देख नीचे चला ये देखिए शाही तापों के निशान दो कदम और आगे आजाएए तो आपको ये भी अंदाजा बोजाएगा कि कितने खोड़े चुराए गएं गिल देखिए मौनीव दोगाएएगा क्वादाएएगा अरु कि गजएगा Aaaaaaah! Aaaaaaah! Nane! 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 अपने आखों से देख लिया ना बेटी? ये महलों में रहने वाले, कितने दोके बाद हैं! इतना कमी ना पंद, इतनी दोके बादी मैंने कभी नहीं देखी! जलील कहीं कि, आपको दोके में रखकर गोली मार दे! जो अपने ही बेटे को कतल करवा सकता है! उसके लिए, ये मामूली बात है, अंबर! नाना, आज मेरी आखी खुल गए! अब तो तुम उन लोगों की बातों में नहीं आओगी न बेटी? कभी नहीं नाना! अपने मा के फूलों को न भूलना! उस रस्म को! कभी नहीं भूलूँगी! नाना! नाना! महराज! मुझे मालूम था कि तुम इसी तरह खंजर लिये हुए आओगी! दिवान जी, महराज कहा है? मुझे ही महराज समझ लो, जो कुछ कहना है मुझसे कहो! सच बताईए दिवान जी, महराज कहा है? महराज लापता है! ओ! जैसे महराज का बेटा लापता हो गया था, वैसे ही महराज भी लापता है! क्यों दिवान जी? शुपरहों अंबर, वरना में तुम्हारे फरेब और तुम्हारे वजूद को मसल कर रख दूँगा! आप क्या किसी के वजूद को मसल सकते हैं? राजा के रूप में ही नहीं, आपको वजूद तो एक इनसान के रूप में भी जूटा है! एक चुहिया ने पहार से कहा, आया पहार तुम्हारा वजूद छूटा है! चक्तानों वाले पहार ने मुस्करा कर एक जरा सा कंकर उचाल दिया! और चुहिया उसके नीचे दब कर वही चित हो गए! लटीफा पसंद आया! ये मत भूलिये दीवान जी, क्या आस्मान वाला जब चाहता है, मकर फरेब के पहाड को एक मामूली जटके से जमी दोज कर देता है! मुझे कोई जमी दोज नहीं कर सकता! ले जा और से और डाल दो तक खाने में! यार नसीब कर सितारा चल्मगा रहा है! जो पास अपहकता हूं सीधा ही पड़ता है! मेरी हवस और उमंगों के रास्ते में जितने रोले थे, सब के सब हड़ गए! अब मैं हूँ और हकूमत, ये तख्त और ये ताज, सब कुछ मेरा है! आपने नाना के पास मुझे इसी लिए भेजा था कि मैं से माट डादें! और उस कादी मुझे माट डादें! और सोस कीजे पिता जी, आपकी ये आखरी तरकीब कामयाब ना हुए! तख्त का हगदार बच गया! जो हर अगर तो परी खायर के चाहता है? नहीं, मैं तख्त चाहता हूँ! इसी तख्त के लिए मैंने आपका हर हुकम माना! महराज के बेटे को कतल किया, राज की बात को माट डाला, नाना को मौत के घाज उतार दिया! इसलिए नहीं कि आप इस तख्त के माली बन जाए! खामच! अरे! अरे कोई है! मैंने कच्ची गोलिया नहीं खेली, पिताजी! महल पर आपका नहीं मेरा कफ़ा है! हाँ! अंबर को कैस खाने से लेया! हाँ! दुनिया में नहीं कोई आर वहादार जमाना सच कहता है यहां कर न किसी से प्यार है बेकार जमाना सच कहता है जमाना सच कहता है दुखतर्द का है बाजार यह संसा जमाना सच कहता है जमाना सच कहता है मिलना है यहां दुखवार दिल को परार जमाना सच कहता है जमाना सच कहता है कर गए वो भी हमसे किनारा जिन को बसाया मन में प्यार के बाजी देत सका है कोई ने इस जीवन में कोई ने इस जीवन में कोती है यहां हर बार दिल के हार जमाना सच कहता है जमाना सच कहता है किसमत ने मजबूर बना कर छीन लिया सुक हमसे काया की इस पैद में आकर कौन बचा है गमसे कौन बचा है गमसे चलते हैं यहां परवार गम के हजार जमाना सच कहता है जमाना सच कहता है दुनिया में नहीं कोई आर वफादा जमाना सच कहता है जमाना सच कहता है दुखतरद का है बाजार यह संसा जमाना सच कहता है जमाना सच कहता है मैं आगई यहूले पिचक कॉड़िए राज!! राज!! कंछ नहींड तै प्स. कोर दो नहीं हो राजा, मिन राज, मिन फिρ्डूrated, मैं आगई रखपरोनी. और वाजादा खुलूँ, और वाजा कुलिए आगई!! म Barnes यहाज रखपरोनी राज , बढ़ी! बता, बता हो रञा मा! मा! बता, मा! और, बता, बता 本़ बता, ताए बता, जां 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 खायो हौ हौ अज़ खायो अज़ खायोग साम खायो साम खायो हौ आज़ अज़ अब चलो, हाँ हाँ, अले आदमी कहा चलो, अंबर जोहां के खैद में है, मैं क्या करूँ, जानते नहीं, अंबर तुम से महबत करती है, मैं खूब चानता हूँ जैसी वो महबत करती है, तुम क्या खाग जानते हो, अरे भाई हम पहाडी अपनी दुन के पक्के होते हैं, इस पन्योंन कोंज किदो KSp हाज झाल किव कि भाल झाल यह पसंद है? नहीं. यह तो ज़रूर पसंद होगा. नहीं. यह पसंद नहीं, वो पसंद हैं, तो क्या पसंद है? मुझे कुछ भी पसंद नहीं. अपै क्यों भे घंचक्रो? तुम तो कहते थे कि हम ऐसा सामानला हैं, कि दुलन खुशी के मारे फागल हो जाए. यह तो वान है? शरकार, घबराते क्यों हैं, देखते जाईए. खडंग सरकार, खडंग हैं. दिल्ली सरकार, दिल्ली हैं. लोटा सरकार, लोटा हैं. माल हुका सरकार. हुका माल सरकार. सादु का लोटा. सादु का लोटा सरकार. सरकार, बदाई हो, बदाई हो. बदाई हो. बदाई हो. बदाई हो. पाजा. देहली दरवार का. जिन्दा दिल कुटा. असाम का. जिन्दा दिल बिल्ली हमालया की. जिन्दा दिल कगरगोश. आसामी. मुर्दा दिल शेर. बंगाल का. ले जाओ ये सब. मुझे कुछ नहीं चाहिए. तो इत्तफाक से एक नजर इधर भी मुलाजा फरमाईए. देशावादाई हो. बदाई हो. बदाई हो. बदाई हो. देखते जाये. सरकार देखते जाये. वह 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 वह. जदर ठेर कीज़ादाई हो. अभी तो आदा है. ये है पहारी दूले का लिबास. इसे पहन कर पहारी दूला साथ दिन तक दूलन को नहीं देख सकता. अबे मैं ऐसा बेवकुफ दूला थोड़ी हूँ. जो साथ दिन तक अपनी दूलन को ना देख सकूँ. सरकार, ये तो इतफाक से पहारी रसम है. है ना? इतफाक से. और ये देखिए. दर आची आची. ये देखिए. आहा. ये इतफाक से पहारी दूलन का लिबास है. ये म मुझे बेहत पसंद है. आहा. कहिए, सरकार. आप भी मुझे बेहत पसंद है. क्या बकता है? आपकी तरफ से, आपकी तरफ से. शाबास, शाबास. हम तुमसे बहुत खुश है कि हमारी दूलन को बहुत खुश किया है. सरकार, अगर आप हमें जरा और मौका दे तो आपकी दूलन को आर भी खुश कर देंगे. वो कैसे? सरकार, पठाखे से, पठाखे से. सरकार हमारे यहां ब्याशादियों में पठाखा छोड़ा जाता है. बस धमाका होते ही पहाडी और मर्द नाचने लगती है. और वो भी ऐसा नाच सर, ऐसा नाच सरकार, कि शादी के शान दस कुमा बढ़ जाएं. हाजूर, अगर इजाज़त दें तो आपकी शादी पे भी एक टुमक टुमक हो जाएं. हाँ, जरूर, जरूर, हमारी इजाज़त है. सरकार, लेकिन हमारे यहाँ तो नाच गाने वाली लड़के और लड़कियों का लशकर है. हाँ, महल के अंदर कौन आने देगा? ये लो हमारे यंगोटी, इसे दिखा कर तुम महल में दाखिल हो सकते. जाओ, तुम भी जाओ. ये देखो जहर महाराज की अंगोटी, उन्होंने काईदी महाराज को अपनी शादी का नाच दिखाने के लिए बुलाया है. पैचानते नहीं, ये महाराज की अंगोटी है. जन्दी दरावादा खोलो. जुम्धलक्का, जुम्धलक्का, जुम्धलक्का. जुम्धलक्का, जुम्धलक्का, जुम्धलक्का. जुम्धलक्का. जुम्धलक्का, जुम्धलक्का, जुम्धलक्का. जुम्धलक्का. मेरा नाम है दुकी, मैं ना चुंपुकी भुकी. मेरा नाम है दुकी, मैं ना चुंपुकी भुकी. मेरा दिली के पवारे में. मैं चुवाबे पूचन कवा, लखनों के चौरा हेते, हो लखनों के चौरा हेते. अरे वारे बेटा, वाह वाह. मैं पंजा, पंजाब का हूँ, मैं कोलॉम्बो का चक्ता हूँ. अठखन चडखन धैचटाखा, टंबगतू से आया हूँ, मैं टंबगतू से आया हूँ. अकडबगड़ लो हिक्चकर लाल बुझअकड़, जलकल कते हूँ. सता, अठा, नैला, तहला, नाचें जैसे चकका, गुम्दरका, गुम्दरका ओ ओ, जिल-मिल-गुल-गुम्दरका, बोलो, गुम्दरका, गुम्दरका. मेरा नाम है सता मेरा साथ चकों का भगता मेरा साथ चकों का घर्ता मैं अध्था हूँ तम वक्तू के राज गुरू का पठ्था हूँ मैं एक नहला बांका शहला कुछ मीचा कुछ खटा हूँ मैं जुम जरकटा हुँ जिल मिल जिल मिल घूम जरकका अठखन चडखन दई जटाखनगें मैं तम बगतू से आया हूं, फकड़ बगड़ लोहिक टकर लाल उजगड़ जलकल कते हूं, हूं, छू, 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 महल में एक दरबार लगेगा, देखो धूम धड़का, धूम धड़का, धूम धड़का, जिल मिल जिल मिल धूम धड़का, भोलो मिल मिल धूम धड़का, धू में हूँ हुक्म का गुलाम और देखो लाया हूँ पेगाम राजा की सवारी आती है संग राज कुमारी आती है राज कुमारी आती है में हुक्से की प्रेम जिवानी बनना सकोंगी राजा की रानी खामोश नकर बकवास तुझे इस महल में रहना होगा प्यारी है तुझे घर जान तो हमको प्रीतम कहना होगा प्रीतम कहना होगा मैं हुक्से की प्रेम जिवानी बनना सकोंगी राजा की रानी है कोई दे जाओ इस नागन को दे दो किसी कुए में धक्का घूम धरक्का घूम धरक्का जिल मिल जिल मिल घूम धरक्का बोलो जिल मिल घूम धरक्का घूम धरक्का अजखन जडखन दई चताखा अगडम बगडम भई मचाखा खबरदार मेरे प्यार किरानी का जो कोई हाथ लगाएगा तो वही वही मुखी खाएगा अपनी जान गवाएगा अपनी जान गवाएगा अपनी जान गवाएगा बंबकबू हूँ बंबकबू से आया हूँ मैं लेके ढूम जलका सत्ये खेल को जूटा कर तू मिरा दाओ है पका धूम दलका धूम दलका जिल दिल मिल धूम दलका बोलो मिल मिल धूम दलका धूम दलका धूम दलका चंपकतु से आया हूं जाओं पत्तो राज महल से चंबक तू मेरे हुँ कम से नाचो पत्तो ताक्सिना दिन बंबक बूहु बंबक बूहु पकड़ लोहिक चकर लाल चकर जलकलकते हूँ खत्तरून बहत्तर गोडे लाज के नाए बावन बते हूँ हुछ आढकरन जाढकरन जाढकर हुए रुआ से बंबक बंक बंक नुम्क ॉ ओजिए रखो हाई किया जह जरा जहे पहांग सिपसरी कि अыеो https लृल फी इ diff और मौण प hypocके gast है झाल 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 हुआ है आपके से पार भागा पार भागा, भागा जाने बीजिया? तो भेड़ मादास नुचरा है, योगर जो ठेरा हुआ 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 है महराज यही आपके बेटे और मेरे पिताची का काति शाबाज आज तुन्हे आपने बाहदुल पिता का नाम रोशन कर दिया अंबर बेटी इस गद्य और राज की हकदार तुम्ही हो मैं महराज राज तुम्हारा जीवन साती है बेटा चलो मेरे बच्चो तुम्हारा जीवन साती है झाल झाल